हेलो गाइस यह मैंचेस्टर का वॉक्टेंड गार्डन है और मैं आज वॉक्टेंड गार्डन पर आई हुई हूँ तो यह देखिए यह मैं वीडियो बना रही हूँ अब वेदे पहले पानी गिरा था इसलिए फ्लो जो है गिला हो रहा है तो यहां वैदर का कोई भरोसा नह है तो यह देखिया मैं एंटर हो रही हूं इस बॉक्टेंड गार्डन के अंदर है कि यह आपको दिख रहा होगा व्यू बहुत अच्छे तरीके से काफी ग्रीनरी है और बहुत क्लीन है एकदम अच्छा लग रहा है काफी यहां के यह आपको बड़े-बड़े दिख रहे होंगे यह बहुत बड़ा गार्डन है अगर हम चलते जाएंगे तो यह नेवर एंडिंग प्रोसेस है पर मैं जितना दिखा सकती हूं जितना कवर कर सकती हूं आप लोगों के लिए उतना में कवर कर रही हूं कि छोटा सा एक ऐसी हट बना के रखा है इन्होंने आई थिंक पानी वानी गिर रहे तो इसके नीचे आके आप खड़े हो सकते हैं इसलिए यह होगा यह देखिए पूरा कि आपको दिख रहा है पूरा गीला हो रहा है यहां दिखिए क्योंकि काफी जादा बारिश हो रही थी अभी कुछ मिंटों के लिए वैदर खुला है यह आपको चुड़ी हो अगरा कि बर्ड्स की काफी सारी अवाज है आ रही होंगी यह कही सारे पेड़ तो यहां अपने आपी उग जाते हैं जंगली पेड़ें लेकिन वो सुन्दर लगते हैं काफी ऐसा नहीं है कि खराब लगते हैं कि यह देखिए पूरा है साही है यहां चलते जाओ चलते जाओ जलते जाओ कि यह देखिए कितनी प्यारी गुफा ठाइप है यह देखा आप लोगो ने चले इसके अंदर लेके चलती हूं आप लोगों को इसमें काफी सारे चब अच्छा फूलों का मौसम होता है तो चारो मेंस जो भी इसका कवर किया हुआ ना इसमें फूल आ जाते हैं तो यह बहुत ही प्यारी रखती है जब वह वैदर आएगा ना फूलों वाला तो मैं व देखिया हम इस तरनल से बाहर निकल के आ गया है जाए चेयर्स है सब यहां बैटने के लिए कि काफी सुन्दा लग रहा है बहुत प्यारा कि मौने यहां पर लोग आते हैं ऐसे टॉक्स को गुमाने के लिए यहां पर बहुत कॉमन है लोग पैट रखते हैं टॉक्स या कैट चलिए अब हम चलते हैं कि यह देखिए अब कैसा व्यादा था पूरा क्लावडी देखिए यह वीडियो बनाते साथ दूप आगी देखा आपने पडल भी दिख रहा होंगे पानी के क्योंकि काफी सारा पानी गिरा था कि यह पूरा वागड़न गार्डन ऐसा ही है काफी सारे फूलों वगरा के भी पेड़ लगे हुए हैं यहां पर तो गाइस यह है यूके का मैंचेस्टर का वागड़न गार्डन अगर आप चाहते हैं में इस टाइब के वीडियो और लेकर आहूं आपके सामने तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक पे क्लिक करना बुल ना भूलें और आपके कमेंट जरू शियर करक और मैं आपको और दिखा पाऊं यूके कैसा है अंदर से